Dear students, N Avasthi video solution series में आपका स्वागत है। आज हम Stoichiometry चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। इस वीडियो में हम लेवल वन की क्वेश्चन वन टू टेन डिस्कस करेंगे। Let's start by question number one. Question one हमने को क्या पूछा गया है? Calculate number of neutrons present in twelve into ten to the power twenty five atoms of oxygen. तो यहाँ पर हमारे पास इतने number of oxygen atom present है। तो अपन सबसे पहले मोल्स ऑफ ऑक्सीजन निकाल लेंगे। मोल्स ऑफ ऑक्सीजन के लिए क्या हो जाएगा? Total number of atoms divided by Avogadro's number. Avogadro's number यहाँ पे क्या दिया हुआ है? Six into ten to the power twenty three, जिससे हमारे पास कितना आ जाएगा कैलकुलेट करने पे? Two hundred mole. तो टू हंड्रेड मोल है तो हमारे पास वन मोल में कितने एटम्स होते हैं? एन एटम्स होते हैं। तो यहाँ पर कितने हो जाएंगे? Two hundred into N A atoms of oxygen, atoms of oxygen. अब अपने पास यहाँ पर क्या पूछा गया? यहाँ पर पूछा गया नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। तो हमारे पास वन एटम ऑफ ऑक्सीजन का यदि आप रिप्रेजेंटेशन लिखते हैं तो कैसा होता है? एट ऑक्सीजन सेवनटीन। यहाँ पर हमारे पास न्यूट्रॉन क्या हो जाएगा? न्यूट्रॉन हमारे पास मास नंबर में से आप एटॉमिक नंबर को माइनस करेंगे तो हमारे पास नाइन आ जाएगा। तो एक एटम ऑक्सीजन में नाइन न्यूट्रॉन्स अवेलेबल है और टोटल हमारे पास कितने एटम्स है? टू हंड्रेड एन ई। तो टोटल न्यूट्रॉन्स हमारे पास कितने हो जाएंगे? टोटल न्यूट्रॉन्स हमारे पास हो जाएंगे two hundred N E multiplied by nine which is equal to eighteen hundred N E, जो कि कौन से ऑप्शन से मैच कर रहा है? ये ऑप्शन सी से मैच कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है, if mass of one atom is three point three two into ten to the power minus twenty three gram then calculate number of nucleons. Nucleons neutron and proton होते हैं प्रेजेंट इन टू एटम्स। तो हमारे पास क्या काउंट करना है अपने को? न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन काउंट करना है, जो कि किसके बराबर होता है? मास नंबर के बराबर होता है। और मास नंबर ही क्या होता है? मोलर मास होता है। तो अपन क्या करें कि मोलर मास निकाल लें इस एटम का। तो हमारे पास इस वन एटम का मास दिया हुआ है, one atom mass, one atom mass हमारे पास कितना है? Three point three two into ten to the power minus twenty three gram. तो हमारे पास वन मोल एटम का मास कितना होगा? One mole atom mass is equal to molar mass होगा। तो हमारे पास एक मोल में कितने एटम्स होंगे? N atoms. तो एक एटम का मास यहाँ पर गिवन है, तो एक मोल एटम्स का मास कितना हो जाएगा? इसको एन ए से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमारे पास आवोगाड्रो नंबर हमारे पास क्या है? Six point zero two into ten to the power twenty three. तो ये हमारे पास नियरली किसके बराबर आ जाएगी ये वैल्यू? ये वैल्यू हमारे पास आ जाएगी ट्वेंटी, क्योंकि यहाँ पर ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा और ये ट्वेंटी के बराबर आ जाएगी। यही हमारा क्या हो जाएगा? ये हमारा यहाँ पर मास नंबर हो जाएगा।
ठीक है, तो ये हमारे पास क्या है, एक एटम के लिए दिया गया है। तो यहाँ पर अपने को टू एटम्स के लिए आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पर आप कंफ्यूज ना हो कि हमारे पास यहाँ पे तो वन मोल एटम का मास दिया हुआ है, बट वो वन मोल एटम का जो मास है वही क्या है, ट्वेंटी के बराबर है। जैसे कि प्रीवियस क्वेश्चन में हमारे पास एक ऑक्सीजन एटम अपन ने लिया था। इस ऑक्सीजन एटम में यदि आप ये सेवनटीन देखें तो ये क्या है, इसका मोलर मास है। ठीक है, यदि ग्राम में अपन कैलकुलेट करें तो, और यदि एटॉमिक मास यूनिट में करेंगे तो एटॉमिक मास हो जाएगा, यही हमारा मास नंबर भी हो जाएगा। इस बेसिस पे अपन ने यहाँ पर मोलर मास कैलकुलेट किया है। तो अपने पास टू एटम्स में टोटल न्यूक्लियॉन्स कितने हो जाएंगे, टू एटम्स में टोटल न्यूक्लियॉन्स क्या हो जाएंगे, टू इंटू मास नंबर, एक एटम का mass number, mass number of one atom, क्योंकि मास नंबर में हमारे पास क्या होगा, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन दोनों एडअप होंगे, तो टू मल्टीप्लाइड बाई ट्वेंटी कर देंगे तो ये आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टी आ जाएगा हमारे पास। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है third, calculate number of electrons present in 9.5 gram of P O four three minus phosphate ion हमारे पास यहाँ पर दिया हुआ है। तो सबसे पहले फॉस्फेट जो हमारे पास थ्री माइनस दिया गया है, इसका मोलिकुलर वेट अपन निकाल लें, या मोलर मास आप जिसे कहना चाहते हैं कि फास्फोरस का हमारे पास कितना हो जाएगा थर्टी वन और यहाँ पर सिक्सटी फोर ऑक्सीजन का, तो ये नाइन्टी फाइव ग्राम आ जाएगा। तो यहाँ पे moles of P O four three minus अपन निकालें, moles of P O four three minus निकालने के लिए अपन क्या करेंगे, नाइन पॉइंट फाइव ग्राम को डिवाइड कर देंगे इसके मोलर मास से, ये आ जाएगा जीरो पॉइंट वन मोल। तो हमारे पास मोल्स आ गए, जीरो पॉइंट वन मोल में कितने आयंस प्रेजेंट होंगे, zero point one N A P O four three minus ions. अब इसमें एक आयन में one P O four three minus ion contains electron, contain electrons. ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो निकालना है। तो सबसे पहले अपन फास्फोरस का एटम देखें तो फास्फोरस फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन होंगे, एटॉमिक नंबर के बराबर ही होगा। और ऑक्सीजन के कैलकुलेट करेंगे तब हमारे पास कितना आ जाएगा, तब हमारे पास एट इंटू फोर प्लस यहाँ पर थ्री इलेक्ट्रॉन्स और ऐड हो जाएंगे तो ये जाएगा फिफ्टीन, यहाँ पर थर्टी टू प्लस थ्री, तो ये हमारे पास थर्टी फाइव फिफ्टी टोटल इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे एक आयन में। और हमारे पास टोटल आयंस कितने हैं, जीरो पॉइंट वन एन ए, तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास कितने होंगे, टोटल इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे हमारे पास fifty multiplied by zero point one N A which is equal to five N A electrons, जो कौन से ऑप्शन से मैच कर रहा है, ये ऑप्शन बी से मैच कर रहा है, तो करेक्ट आंसर बी हो जाएगा अपना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है four, what is the number of moles of oxygen atoms in 126 AMU of HNO3। हमारे पास नाइट्रिक एसिड का सबसे पहले अपन मॉलिक्यूलर वेट निकालते हैं। मॉलिक्यूलर वेट यानी हाइड्रोजन का वन, नाइट्रोजन का फोर्टीन, ऑक्सीजन का हमारे पास कितना होता है सिक्सटीन इंटू थ्री। तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा वन प्लस फोर्टीन फिफ्टीन, यहाँ पर फोर्टी एट, तो ये वैल्यू हो जाएगी सिक्सटी थ्री ग्राम। ठीक है, तो हमारे पास कितना, सॉरी ये मोलर मॉलिक्यूलर वेट है, यदि इसको मॉलिक्यूलर मास अपन बोलें तो ये सिक्सटी थ्री ए एम यू हो जाएगा। एक मॉलिक्यूलर मास अपन बोलते हैं तो मॉलिक्यूलर मास, और ये हमारे पास क्या है, ये है molar molecular mass, molar molecular mass. ठीक है, एक मोल का मॉलिक्यूल का मास है। तो हमारे पास यहाँ पर 126 एटॉमिक मास यूनिट दिए हुए हैं, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स अपने को निकालने हो, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। तो टोटल मास हमारे पास 126 दिया हुआ है, डिवाइडेड बाई वन मॉलिक्यूल का मास 63 से डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा टू। तो हमारे पास यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, two molecules of nitric acid H N O three present है। अब हमारे पास एक मॉलिक्यूल नाइट्रिक एसिड में कितने एटम्स है ऑक्सीजन की, थ्री, तो two molecules of nitric acid में कितने एटम्स होंगे, सिक्स एटम्स ऑफ ऑक्सीजन। अब हमने पास नंबर ऑफ एटम्स ऑक्सीजन के आ गए, तो मोल्स ऑफ ऑक्सीजन अपन निकालें। तो मोल्स ऑफ ऑक्सीजन के लिए क्या करेंगे कि हमारे पास number of species divided by Avogadro's number, तो सिक्स बाई एन ए हमारे पास मोल्स ऑफ ऑक्सीजन हो जाएंगे। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा अपने पास। ठीक है, नेक्स्ट है what is the charge of 96 A M U of S two minus. तो इसी तरह से यहाँ पे भी सल्फर का क्या हो जाएगा हमारे पास थर्टी टू एटॉमिक मास यूनिट इसका मास हो जाएगा। तो यहाँ पर टोटल आयंस कितने हो जाएंगे, total ions 96 divided by thirty two which is equal to three, three ions of S two minus यहाँ पर प्रेजेंट है। अब हमने पास चार्ज देखना है, वन आयन का चार्ज कितना होगा, तो यहाँ पर माइनस टू चार्ज लिखा हुआ है, तो माइनस टू ई, ई हमारे पास क्या है minus two into one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ये हमारा चार्ज हो जाएगा। ये one ion S two minus का चार्ज है और हमारे पास कितने दिए हुए हैं, थ्री आयंस दिए हुए हैं, तो टोटल चार्ज हमारे पास कितना होगा, टोटल चार्ज होगा हमारे पास three multiplied by two one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, जिसको आप कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये वैल्यू आ जाएगी nine point six into ten to the power minus nineteen coulomb. ठीक है, तो ये नेगेटिव में वैल्यू होगी। यहाँ पे साइन ओनली नेगेटिव चार्ज को डिनोट कर रहा है, बट न्यूमेरिकल वैल्यू अपने पास कौन से ऑप्शन से मैच कर रही है, ऑप्शन सी से मैच कर रही है, तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है sixth question, a sample of sodium has a mass of 46 gram. अब सोडियम का एटॉमिक मास कितना होता है, Atomic mass of sodium ये होता है 23 ग्राम। तो अपन मोल्स ऑफ सोडियम निकाल लें। मोल्स ऑफ सोडियम हमारे पास हो जाएंगे कितने, 46 बाई 23 ग्राम। तो हमारे पास यहाँ पर 2 मोल्स सोडियम हो गए। 2 मोल सोडियम का मतलब क्या हो गया, सॉरी सोडियम को इस तरह से आप लिखिए, और यहाँ पे कितने एटम्स हो जाएंगे, 2 Na atoms of sodium. ठीक है, तो what is the mass of same number of calcium atoms as sodium atoms present in given sample. तो क्वेश्चन में अपने को क्या बोला गया कि number of sodium atom is equal to number of calcium atom. ठीक है, तो हमारे पास नंबर ऑफ सोडियम एटम कितने हैं, 2 Na atoms है, तो नंबर ऑफ कैल्शियम एटम को भी यहीं पे कर देते हैं। तो इससे अपन मास निकालना चाहते हैं किसका, कैल्शियम एटम्स का। तो हमारे पास जो मास का रूल हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, moles multiplied by moles multiplied by molar mass. ठीक है, तो हमारे पास मोल्स आइडेंटिफाई करें, number of calcium atoms 2 Na है, तो यहाँ पर भी कितने हो जाएंगे, 2 मोल्स हो जाएंगे। मोल्स निकालना है आपको तो नंबर ऑफ एटम्स दिए हुए हैं, number of atoms divided by Avogadro's number कर देंगे, नंबर ऑफ मोल्स आ जाएंगे कैल्शियम एटम के, मोलर मास 40 ग्राम, तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी कैलकुलेट करने पे, 80 ग्राम। ये आ जाएगा मास ऑफ कैल्शियम एटम्स, जो कौन से ऑप्शन से मैच कर रहा है, ये ऑप्शन डी से मैच कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 7, total number of neutrons present in 54 millilitre H two O liquid. अब हमारे पास यहाँ पर वॉल्यूम दिया गया एच टू ओ लिक्विड का, तो हमारे पास डेंसिटी ऑफ वाटर जो होती है वो कितनी होती है, 1 ग्राम पर एम एल, और डेंसिटी हमारे पास क्या होगा, मास पर यूनिट वॉल्यूम। तो अपन यदि मास ऑफ एच टू ओ निकालना चाहे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, volume multiplied by density, volume multiplied by density. तो इस बेसिस पे हमारे पास यहाँ पर वॉल्यूम कितना दिया हुआ है, 54 एम एल, डेंसिटी हमारे पास कितनी होती है, 1 ग्राम पर एम एल, तो ये आ जाएगा 54 ग्राम। तो 54 ग्राम हमारे पास यहाँ पर एच टू ओ प्रेजेंट हो गया। तो इसमें मोल्स ऑफ एच टू ओ अपन निकाल लेंगे। मोल्स ऑफ एच टू ओ के लिए इसका डिवाइड करेंगे किससे, मोलर मास से। अब एच टू ओ का मोलर मास आपको निकालना है, तो हाइड्रोजन का 1 इंटू टू, ऑक्सीजन का 16, ये कितना हो जाएगा 18 ग्राम। तो 18 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास कितने आ जाएंगे, यहाँ पर 3 मोल्स आ जाएंगे। ठीक है, तो 3 मोल्स हमारे पास एच टू ओ मॉलिक्यूल्स यहाँ पर प्रेजेंट है। अब 1 मॉलिक्यूल में कितने न्यूट्रॉन्स है, 1 molecule of H two contains has neutrons. Hydrogen में हमारे पास कोई भी न्यूट्रॉन प्रेजेंट नहीं होता तो हमारे पास 0 हो जाएगा, ऑक्सीजन में 8 हो जाएंगे, तो टोटल एक मॉलिक्यूल में 8 न्यूट्रॉन्स है। और 3 मोल्स एच टू ओ का मतलब क्या है कि यहाँ पे 3 N A molecules of H two O है।
ठीक है, तो हमारे पास टोटल न्यूट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, टोटल न्यूट्रॉन्स हमारे पास हो जाएंगे 8 multiplied by 3 N A which is equal to हमारे पास 24 एन ए, जो कौन से ऑप्शन से मैच कर रहा है, ऑप्शन सी से मैच कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है eighth, total number of electrons present in 48 gram magnesium. Magnesium का भी मास हमारे पास 12 एटॉमिक नंबर होता है 24, तो अपन moles of M G two plus ion, तो हमारे पास 48 डिवाइडेड बाई 24, 2 मोल्स हो जाएंगे। 2 मोल्स का क्या मतलब है कि हमारे पास 2 N A M G two plus ions होंगे। अब 1 आयन हमारे पास 1 M G two plus ion में इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे, मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर 12 है बट 2 प्लस यहाँ पे दिया हुआ है, तो यानी 12 में से 2 इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल चुके हैं, तो यहाँ पर टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे, 10 इलेक्ट्रॉन्स होंगे। अब हमारे पास कितने आयन्स है, 2 एन ए आयन्स है, तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स, टोटल इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास हो जाएंगे 2 N A multiplied by 10 which is equal to 20 N A electrons. ठीक है, तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है the number of neutrons in 5 gram D two O. तो सबसे पहले डी टू ओ का अपन निकालें मोलर मास, तो हमारे पास ड्यूटेरियम का कितना होता है 2 इंटू 1 प्लस ऑक्सीजन का 16, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, सॉरी 2 इंटू 2 हो गया यहाँ पर, तो ये हो जाएगा 20 ग्राम, क्योंकि दो एटम्स है, एक ड्यूटेरियम एटम का मास 2 ग्राम होगा तो दो एटम्स का 4 हो जाएगा प्लस 16 20 ग्राम। तो हमारे पास मोल्स ऑफ डी टू अपन निकालें, तो मोल्स ऑफ डी टू हमारे पास कितना हो जाएगा 5 ग्राम डिवाइडेड बाई 20 ग्राम, तो हमारे पास 1 by four mole of D two O आ जाएंगे, जिससे का मतलब क्या है कि हमारे पास 1 by four N A molecules of D two O है, मॉलिक्यूल्स ऑफ डी टू ओ। अब अपने को नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स पता करने, तो डी टू ओ मॉलिक्यूल में कितने न्यूट्रॉन्स होंगे। अब डी ड्यूटेरियम जो होता है उसको रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या होता है, वन एच टू, तो यहाँ पर न्यूट्रॉन कितने होते हैं, न्यूट्रॉन हमारे पास यहाँ पर 1 होता है। प्रोटियम के केस में ऐसा नहीं होता है, वहाँ पर न्यूट्रॉन क्या होते हैं, 0 होते हैं। ठीक है, तो इसी बेसिस पे यहाँ पर डी टू ओ मॉलिक्यूल में न्यूट्रॉन्स हमारे पास कितने होंगे, न्यूट्रॉन्स हमारे पास यहाँ पर हो जाएंगे 1 इंटू टू प्लस ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर, ऑक्सीजन हमारे पास 8 ऑक्सीजन 16 ये दिया हुआ है, तो इसमें न्यूट्रॉन्स हमारे पास कितने होंगे 8, तो टोटल न्यूट्रॉन्स यहाँ पर 10 हो गए। यहाँ पर टोटल मॉलिक्यूल्स कितने दिए हुए, 1 बाई फोर एन ए दिए हुए हैं, तो इस बेसिस पे हमारे पास टोटल न्यूट्रॉन्स अपन कैलकुलेट करें टोटल न्यूट्रॉन्स, तो वो कितना हो जाएगी one by four N A multiplied by ten which is equal to two point five N A, जो कि कौन से ऑप्शन से मैच कर रहा है, ये ऑप्शन बी से मैच कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है tenth, cisplatin an anti cancer drug has the molecular formula P T N S three का whole twice C L two, what is the mass in gram of one molecule. तो सबसे पहले एक मॉलिक्यूल का यदि मास निकालेंगे तो किसमें आएगा, एटॉमिक मास यूनिट में आएगा। तो हमारे पास P T N S three का होल ट्वाइस सी एल टू का मास निकाले, यानी मॉलिक्यूलर मास। मॉलिक्यूलर मास हमारे पास कितना हो जाएगा, प्लेटिनम का मास दिया हुआ है 195 प्लस नाइट्रोजन के टू एटम्स है यहाँ पर, तो 14 इंटू टू, हाइड्रोजन के सिक्स एटम्स है सिक्स इंटू वन, क्लोरीन के टू एटम्स है टू इंटू थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। तो इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो आएगा 300 एटॉमिक मास यूनिट। अब हमारे पास ये किस में दिया हुआ है, एटॉमिक मास यूनिट में दिया हुआ है, बट अपन को ग्राम में निकालना है, तो ग्राम में निकालने के लिए एटॉमिक मास यूनिट को ग्राम में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो one atomic mass unit is equal to one by N A gram होता है, which is equal to one point six six into ten to the power minus twenty four gram. ठीक है, तो अपन क्या करें, डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर दें इसको one point six six into ten to the power minus twenty four से। इसको आप जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी four point nine eight into ten to the power minus twenty two gram. Which option कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है।